Hello guys, welcome back to my channel DAAWAT. तो चलिए गाइस, आज हम लोग ना बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत से छोटे छोटे क्यूट से कपकेक्स बनाने वाले हैं। आज हम लोग बनाएंगे Marble Cupcakes. यहाँ पर आप लोग देख ही सकते हैं कितने ज़्यादा खूबसूरत लग रहे हैं। चलिए तो फिर वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले गाइस, यहाँ पर एक बाउल में हमने यहाँ पर दो टेबल स्पून के करीब ये दही लिया है, होममेड दही लिया है, बिल्कुल भी खट्टा नहीं होना चाहिए गाइस। इसमें हमने ना वन फोर्थ कप चीनी मिला दी है, पिसी हुई शुगर। उसमें हम लोग दो चम्मच रिफाइंड ऑयल डाल देंगे। सनफ्लावर ऑयल आज मैंने यहाँ पर यूज़ किया है। इसके बाद हम लोग इसे अच्छी तरह से मिला देंगे। बिल्कुल भी कोई भी गुठलियाँ या लम्स इसमें नहीं रहने चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। देख ही सकते हैं दो मिनट के अंदर अंदर हमारा एक स्मूथ मिक्सचर तैयार हुआ है। इसके बाद हम लोग इसके ऊपर एक छलनी रख देंगे और छलनी में डाल देंगे यहाँ पर आधा कप मैदा, हाफ टी स्पून बेकिंग पाउडर और वन फोर्थ टी स्पून हमने इसमें बेकिंग सोडा या खाने का सोडा भी मिला दिया है। अच्छी तरह से इसे छान लेना है आप लोगों को। और फिर इसके बाद हम लोग इसमें डाल देंगे दो से तीन ड्रॉप्स
या हाफ टी स्पून के करीब वनीला एसेंस डाल देंगे। हल्के हाथ से बस आपको इसे मिलाना है और बस थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में आपको इसमें दूध मिलाकर इसका एक स्मूथ सा बैटर तैयार करना है। दूध हमने यहाँ पर वन फोर्थ कप और दो से तीन टेबलस्पून के करीब यूज़ किया है। दूध नॉर्मल रूम टेम्परेचर का ही आपको यहाँ पर लेना है, ना ही गर्म ना ही ठंडा आपको यूज़ करना है। नॉर्मल जो रूम टेम्परेचर का दूध होता है वो आप लोग यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। देख सकते हैं गाइस, एकदम स्मूथ सा रिबन कंसिस्टेंसी का हमारा बैटर तैयार हुआ है। अब ये कपकेक्स बनाने के लिए हमने ना यहाँ पर कुछ पेपर लाइनर्स लिए हैं और उन्हें इन कटोरियों में रख दिया है। अब बस हाफ इस तरह से हमें इसे फिल करना है, पूरा ऊपर तक नहीं भरना है। आपके पास अगर ये लाइनर्स नहीं है ना गाइस, तो आप लोग सीधे कटोरियों में भी इन्हें बेक कर सकते हैं। और जो भी थोड़ा सा बैटर बचा था उसमें हमने एक चम्मच भर के कोकोआ पाउडर मिला दी है। आप चाहे तो एक से दो चम्मच इसमें चीनी भी मिला सकते हैं। अब बस थोड़ा सा दूध मिला देंगे इसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट करने के लिए। हमारा ये चॉकलेट फ्लेवर का जो cake है उसका बैटर तैयार हुआ है। अब हम लोग इसे एक पाइपिंग बैग में ट्रांसफ़र कर देंगे और छोटा सा कट लगाकर हम लोग इसके ऊपर इस तरह से एक डिज़ाइन बना देंगे। आपको जो भी डिज़ाइन बनानी है या किसी का नाम लिखना है या कुछ अल्फ़ाबेट्स लिखने हैं तो भी आप लोग इसके ऊपर रख सकते हैं। आज मैंने यहाँ पर ये चॉकलेट कलर में या इस तरह की डिज़ाइन बनाई है। आप लोग किसी भी तरह के कलर में ये डिज़ाइन इसके ऊपर बना सकते हैं। बहुत ही सिंपल है और इसे बनाना भी और दिखने में बहुत ज़्यादा ये कपकेक्स नॉर्मल कपकेक्स से खूबसूरत लगते हैं। अब बस इसके बाद आपको टूथपिक से ना इसके अंदर इस तरह से खींचते हुए एक फ्लावर की डिज़ाइन बना देनी है। जो कॉफ़ी के ऊपर डिज़ाइन बनाते हैं ना उस तरह की, बस इसी तरह से आपको ये डिज़ाइन बनाते जाने हैं अंदर की तरफ। और जो टूथपिक है उसे आपको हर बार क्लीन करते जाना है।
अगर आपको अलग कुछ डिज़ाइन पसंद है तो वो भी आप इसके ऊपर बना सकते हैं। चलिए कपकेक्स हमारे तैयार है। इसके बाद इन्हें बेक करने के लिए ये जो कढ़ाई है, इसे हमने पाँच मिनट पहले ही प्रीहीट करके रखा है। इसके बाद इसके ऊपर एक जाली वाली प्लेट रख देंगे और इसे बेक करेंगे जाली वाली प्लेट के ऊपर। अब आपको सारी जो कटोरियाँ हैं, इस कढ़ाई में रख देनी है। आज हम लोग बिना अंडे का या जो बिना अवन का कपकेक है, उसे बना रहे हैं गाइस। तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत से, एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी से, और ये दिखने में इतने ज़्यादा खूबसूरत लगते हैं ना कि बच्चों को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आ सकते हैं। तो आप लोग ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। चलिए अब इसके ऊपर एक ढक्कन रखकर हम लोग इसे 20 या 22 मिनट तक लो फ्लेम पर ही बेक करेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं पूरे 20 मिनट के अंदर अंदर हमारे जो कपकेक्स हैं वो बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पर बेक हो चुके हैं। अब हम लोग इन्हें चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर टूथपिक डालकर हम लोग इसे चेक करेंगे। देखिएगा टूथपिक को बिल्कुल भी बैटर नहीं चिपक रहा है, एकदम क्लियर आ चुकी है। इसका मतलब है ये जो कपकेक्स है बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पर बेक हुए हैं। चलिए इन्हें हमने बाहर निकाल लिया है और पूरी तरह से आपको इसे ठंडा कर लेना है। तो जो नॉर्मल कपकेक्स हम लोग बनाते हैं, हर बार बनाते हैं, लेकिन इस तरह का कुछ अलग सा अगर आप, आप लोग ट्राई करना चाहते हैं तो ये जो मार्बल कपकेक्स की रेसिपी है ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी से ये कपकेक्स तैयार होते हैं। चलिए गाइज़, इन्हें मैं आप लोगों को डिमोल्ड भी करके दिखाती हूँ और अंदर से ये कितने ज़्यादा सॉफ्ट, स्पॉन्जी और जालीदार बने हैं वो भी दिखाती हूँ। तो चलिए इस तरह से इसके साइड्स हमें सबसे पहले लूज़ करने हैं। देख सकते हैं गाइज। और अगर आपके पास ये पेपर लाइनर्स नहीं है ना तो आप लोग सीधे इन्हें कटोरियों में भी बेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले ये कितना ज़्यादा सॉफ्ट बना है यहाँ पर देख ही सकते हैं। चलिए इसके नीचे का जो पेपर है उसे हम लोग निकाल लेते हैं। इसके बाद आप लोग अंदर से देखिएगा ये कितना ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है। तो आप लोग भी बच्चों के लिए कुछ ट्राई करना चाहते हैं तो ज़रूर ये रेसिपी ट्राई कर सकते हैं, उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। देख सकते हैं गाइज अंदर से भी कितने ज़्यादा सॉफ्ट है, एकदम रुई जितने मुलायम सॉफ्ट और मुंह में जाते ही घुलने वाले ये हमारे मार्बल कपकेक्स यहाँ पर तैयार है गाइज। तो I hope आपको ये आज की मेरी रेसिपी पसंद आई होगी, अच्छी लगी होगी। तो रेसिपी वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है, पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक और आप हमारे DAAWAT चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना भी ना भूलिएगा। चलिए गाइज मिलते हैं इसी तरह की एक नई सी वीडियो के साथ या नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, take care, bye bye.